हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ आलू का पराठा और इसी के साथ मैं बनाऊंगी हरी धनिया की चटनी। और ये दोनों रेसिपी मैं बहुत ही सिंपल वे में बता रही हूँ और बहुत ही यूनिक रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई करना। ये दोनों रेसिपी मैं बहुत ही अलग तरीके से बना रही हूँ, तो आप भी इस तरीके से ट्राई करना। और अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो चलिए देख लेते हैं हम इस रेसिपी को कैसे बनाएंगे। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले तो हम पराठा बना रहे हैं, तो सबसे पहले हम आटे को गूँथ कर रेडी कर लेंगे। तो मैंने दो कटोरी गेहूं का आटा लिया है, इसमें डाल दिया एक छोटा चम्मच नमक और दो बड़े चम्मच हम तेल डाल रहे हैं ताकि हमारा पराठा एकदम सॉफ्ट बने। तो बस इन सभी को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और इसके बाद में हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए एक सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। जैसे हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं उससे भी ज़्यादा सॉफ्ट हमें इसका आटा चाहिए। इसका आटा जितना ज़्यादा सॉफ्ट होता है हमारा पराठा उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आप देख सकते हो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट मैंने इस तरीके से आटा लगा करके तैयार कर लिया है। तो अब हम इसे ढक करके 15 से 20 मिनट के रख देंगे, उसके बाद हम पराठा बनाएंगे। तो जब तक हमारा आटा सेट हो रहा है हम स्टफिंग तैयार कर लेंगे। तो मैंने दो आलू को उबाल कर और छील कर ले लिया है, इसको हम अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। तो दोस्तों ये हो चुका है। अब हम इसमें कुछ चीज़ें डालेंगे। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दो बारीक कटी हुई प्याज, जिससे हमारे पराठों का स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्ची कम कर सकते हो। मैंने दो हरी मिर्ची, थोड़ा सा लहसुन बारीक कटा हुआ, थोड़ा सा अदरक बारीक कटा हुआ, थोड़ा सा बारीक धनिया और इसी के साथ मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर। तो मैंने आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डाला है, एक छोटा चम्मच हम जीरा डाल देंगे, अच्छा टेस्ट आता है जीरा का। इसके साथ ही मैंने ज़रा सी हींग डाल दी है और नमक हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार। मैंने आधा छोटा चम्मच नमक डाला है, थोड़ा सा आमचूर पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला और इसी के साथ मैं थोड़ा सा काला नमक भी डाल दे रही हूँ। इन सभी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है पराठों में। और बस इन सभी चीज़ों को हमें एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। तब हम चलते हैं अगले प्रोसेस में। तो हम अपना आटा चेक कर लेते हैं। मैंने इसको 15 मिनट के लिए रख दिया था, ये सेट हो चुका है। और अब हम इसमें लगा देंगे हल्का सा ऑयल ऊपर से और इसे एक बार फिर से अच्छे से मसल लेंगे ताकि हमारा पराठा एकदम सॉफ्ट बने। आप देख सकते हो मैंने इसको मसल लिया और लोई बना ली है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया थोड़ा सा परथन यानी कि सूखा आटा और आटा जो हमने लोई बना कर ली थी वो ले लिया है। इसी के साथ मैंने आलू वाला स्टफिंग ले लिया है। तो सबसे पहले हम लोई बनाएंगे और इस तरीके से हम सूखे आटे में लपेट कर इसको थोड़ा सा बेल लेंगे। छोटा सा ही हमको बेलना है, बहुत बड़ा नहीं बेलना है।
तो हल्के हल्के हाथों से हम इसको बेल कर तैयार कर लेंगे और इसके बाद में हम इसमें स्टफिंग डालेंगे। तो आप एक से डेढ़ चम्मच आप इसमें स्टफिंग डाल सकते हो। इसके बाद में हम इस तरीके से पकड़ते हुए और मोड़ते हुए बीच में लेकर आएंगे। आप देख सकते हो मैं कैसे कर रही हूँ। बहुत ही आसानी से आप इसको बना सकते हो। इस तरीके से मैंने कर दिया और इसके बाद में हम इस तरीके से दबा देंगे इसको और इसके बाद में सूखा आटा लगाकर इस तरीके से दबा देंगे जिससे कि जो हमारा aloo है वो हर तरफ अच्छे से फैल जाए। इसके बाद में हम सूखा आटा लगाकर और पराठे को बेल देंगे। तो आप पराठा थोड़ा पतला या फिर थोड़ा मोटा बेल सकते हो। मैंने यहाँ पर पराठे को बेल कर रेडी कर लिया है, आप देख सकते हो। तो बस अब हम चलते हैं इसको सेकने के प्रोसेस में। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने गैस पे तवा चढ़ा दिया, तवा हमारा गर्म हो गया। उसके बाद में मैंने इसके ऊपर पराठा डाला है और जब ये एक साइड से हल्का सा हो जाए तब हम इसे पलट देंगे और जब ये दूसरी साइड हल्का सा हो जाए तब हम इसमें तेल लगाएंगे। इससे क्या होता है, हमारा पराठा बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इस साइड हम तेल लगा देंगे, उसके बाद में पलट देंगे और दूसरी साइड भी तेल लगा देंगे और अच्छे से सेक लेंगे। दोनों साइड गोल्डन ब्राउन कलर आने तक, अच्छे से चित्तियाँ पड़ने तक हम इसको सेक लेंगे। और गैस का फ्लेम हमारा मीडियम है। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा पराठा कितने अच्छे से सिक चुका है और बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट पराठा बन कर के रेडी हुआ है। तो मैं सेम वे में सारे पराठे को बना करके रेडी कर लूँगी। तो आप इस पराठे को नाश्ते में खाइए या फिर लंच में, आप सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो आपको पराठे की रेसिपी अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो तो फिर चलिए अब देख लेते हैं हम चटनी कैसे बना रहे हैं। तो उसके लिए मैंने दो टमाटर को काट लिया है अच्छे से साफ़ करके। थोड़ा सा मैंने ले लिया यहाँ पर पुदीना, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसी के साथ मैं डाल दे रही हूँ थोड़ा सा धनिया, इसको मैंने धुल के अच्छे से साफ़ कर लिया है। इसी के साथ मैं डाल दूँगी चार कलियाँ लहसुन की, जिससे हमारा जो चटनी हमारी है बहुत ही टेस्टी बनेगी। नमक स्वाद के अनुसार और नींबू का जूस। और बस इन सभी को हमें बारीकी से ब्लेंड कर लेना है। तो ये लीजिए हमारी चटनी भी बन कर के रेडी हो चुकी है और हमारा पराठा और चटनी दोनों तैयार है। तो आप खाइए और इस तरीके से ज़रूर आप ट्राई करना, आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। हमारा सॉफ्ट सॉफ्ट पराठा, बहुत ही डिलीशियस चटनी और ये बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। आप भी इस तरीके से ट्राई करना, आप सभी को बहुत ही ज़्यादा बहुत ज़्यादा आप सभी को ये पसंद आएगा। तो अगर आपको आज की वीडियो हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Bye bye.